Everyone and welcome to EDULIV. आज के इस वीडियो में हम एकांकी संचय के फोर्थ चैप्टर सूखी डाली का डिटेल एक्सप्लेनेशन देखेंगे। प्रस्तुत एकांकी सूखी डाली श्री उपेंद्र नाथ अश्क द्वारा रचित है। sukhi dali ekanki संयुक्त परिवार के महत्व को दर्शाती है। कहानी के दादा मूलराज जहां संयुक्त परिवार के सदस्य हैं, वहीं उनके पोते की बहू एकल परिवार में आस्था रखती है। अपने पोते की बहू बेला के मन में संयुक्त परिवार के प्रति आस्था जगाने के लिए वे अपने विचार उस पर थोपते नहीं हैं, बल्कि उस उसकी भावनाओं का कद्र करते हुए समय स्वतंत्रता देते हैं, जिससे अंत में उसे संयुक्त परिवार का महत्व समझ में आता है। इस प्रकार यह एकांकी संयुक्त परिवार के महत्व को प्रतिपादित करती हैं। इस एकांकी में कई पुरुष और स्त्री पात्र हैं। पुरुष पात्र दादा मूलराज, कर्मचंद्र, परेश, भाशी और मल्लू हैं और वहीं स्त्री पात्र बेला, छोटी भाभी, मंझली भाभी, बड़ी बहू, पारो और रजवा हैं। दादा मूलराज कहानी में घर के मुखिया हैं और उनकी आयु बहत्तर वर्ष है। दादा मूलराज अपने परिवार को एक बरगद के पेड़ समझते हैं और परिवार के हर एक सदस्य को बरगद के पेड़ से जुड़ी हुई डालियाँ। वे अपने परिवार की किसी एक डाली अर्थात परिवार के किसी एक सदस्य को पार्थक नहीं देख सकते थे। वे संयुक्त परिवार के उपासक होने के कारण अपने परिवार को टूटने से बचाने के लिए हर संभव प्रयास करते थे। दादा घर के सभी सदस्यों को उचित स्वतंत्रता और सम्मान के पक्षधर हैं। वे अपने विचारों को किसी पर थोपने के बजाय उनके विचारों को समझने के लिए उचित वातावरण तैयार करते हैं। दादा अनुशासन प्रिय और परिवार के सदस्यों के बीच सम्मानीय भी हैं। इसके कारण ही घर के प्रत्येक सदस्य उनकी कही बात का पालन करते हैं। दादा समझदार और दूरदर्शी भी हैं। उनके समझदारी के कारण ही परिवार आज संपन्नता के शिखर पर है। ऐसे में नई बहू बेला के आगमन से परिवार में अलगाव की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, जिसे दादा बड़ी कुशलता से संभाल लेते हैं। बेला वह पढ़ी लिखी सुसंस्कृत घराने से संबंध रखती है। उसका विवाह परेश से हुआ है, जो कि नायब तहसीलदार के पद पर कार्यरत है, इसलिए घर में वह छोटी बहू कहलाती है। छोटी बहू हर समय अपने मायके की ही तारीफ करती रहती है। इस कारण घर के सभी सदस्य उसे अभिमानी समझते हैं और उसकी बातों पर हंसते रहते हैं।
उसके घर और यहाँ के वातावरण में काफ़ी अंतर होने के कारण वह घर के पारिवारिक सदस्यों के साथ तालमेल बैठाने में दिक्कत महसूस कर रही है। वहीं घर के सदस्य उसे अभिमानी समझते हैं और उसकी निंदा और उपहास करते रहते हैं। छोटी बहू बड़े घर की अत्यधिक पढ़ी लिखी बेटी थी। शादी के पूर्व वह अपने मायके में राज करती आई थी, परंतु अब उसे यहाँ पर अपने ससुराल में हर एक का आदर करना पड़ता था, हर एक से दबना पड़ता था और हर एक के आदेश मानना पड़ता था। इसलिए यहाँ उसका व्यक्तित्व एक प्रकार से दब सा गया था और इसी कारण उसका मन भी नहीं लगता था। घर को अलगाव से बचाने के लिए वक्ता ने घर के सभी सदस्यों को बुलाकर समझाया कि उन सभी को किस प्रकार से छोटी बहू के साथ व्यवहार करना चाहिए। उन्होंने सभी को समझाया कि घर के सभी सदस्यों को छोटी बहू से ज्ञान अर्जन करना चाहिए, ना कि उसकी बातों का मजाक उड़ाना चाहिए। इस प्रकार दादाजी की बातों का घर के सभी सदस्यों पर असर पड़ा। दादाजी ने सभी को समझाया कि कोई भी व्यक्ति उम्र या दर्जे से बड़ा नहीं होता। घर की छोटी बहू भले ही रिश्ते से सबसे छोटी हो, परंतु अकल के मामले में सबसे बड़ी होने के कारण घर के सभी सदस्यों को छोटी बहू की बुद्धि और उसकी योग्यता से लाभ उठाना चाहिए। घर के सभी सदस्यों उसे आदर सत्कार, उसकी राय को महत्व और पढ़ने के लिए समय दें। ऐस, उसे ऐसा महसूस ही ना होने दे कि वह किसी अन्य वातावरण में आ गई है। दादा के कहे अनुसार घर के सभी सदस्य छोटी बहू बेला को कुछ अधिक ही आदर देने लगते हैं, जिससे वह थोड़ी असहज सहज महसूस करने लगती है, क्योंकि वह ही वह भी परिवार में हिल मिलकर रहना चाहती थी। ऐसे में वह दादाजी से कहती है कि वह बरगद के पेड़ से किसी डाली को अलग नहीं देख सकते, परंतु क्या वे यह देख पाएंगे कि कोई डाली पेड़ पर ही सूख गई है। वह सूखी डाली नहीं बनना चाहती थी जो पेड़ के विकास में अपना सहयोग ना दे पाए। इस तरह अंत में बेला भी संयुक्त परिवार में मिलजुल कर रहना स्वीकार कर लेती है।